ऑनलाइन शॉपिंग। नमस्ते, हम ऑनलाइन शॉपिंग कैसे कर सकते हैं, इसकी जानकारी इस वीडियो द्वारा समझते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए वेब ब्राउज़र के एड्रेस बार में ये वेब एड्रेस टाइप कीजिए और एंटर की प्रेस कीजिए। वेबसाइट आपके वेब ब्राउज़र में ओपन हो जाएगी। इस वेबसाइट पर आप उत्पादन ऑनलाइन खरीदने के कई पर्याय देख सकते हैं। इस वेबसाइट के इस पर्याय पर क्लिक करने से हर उत्पादन के प्रकार की सूची दिखाई देगी। इसमें से आपकी आवश्यकता अनुसार उत्पादन के प्रकार पर क्लिक कीजिए। उदाहरण के तौर पर इस वीडियो में ज्वेलरी खरीदने की प्रक्रिया दिखाई गई है। सूची में से ज्वेलरी इस प्रकार पर क्लिक करने के बाद ज्वेलरी के सभी प्रकार हमें वेबसाइट पर दिखाई देते हैं। ज्वेलरी के प्रकार में से जो प्रकार ऑनलाइन खरीदना हो, कैटेगरीज इस पर्याय में से आपकी आवश्यकता के अनुसार प्रकार को चुनिए। प्रकार चुनने के बाद उस उत्पादन के सभी पर्याय वेबसाइट में ओपन हो जाएँगे। खरीदारी आसान करने के लिए और उत्पादन को अच्छे से समझने के लिए हर उत्पादन की फोटो और कम शब्दों में उसकी जानकारी दी जाती है। इन पर्यायों में से आपको जो उत्पादन खरीदना है उस पर क्लिक कीजिए। उस उत्पादन की संपूर्ण जानकारी देने वाला वेब पेज ओपन हो जाएगा। जैसे इन बैंगल्स की संपूर्ण जानकारी आप देख रहे हो। इससे ग्राहकों को उस उत्पादन को खरीदने का निर्णय लेने में आसानी होती है। इस उत्पादन को खरीदने से पहले उसकी संपूर्ण जांच कर लें और उसके सारे पर्याय आवश्यकता के अनुसार सिलेक्ट कर लें और इस उत्पादन को खरीदने के लिए बाय नाउ इस विकल्प पर क्लिक करें। इस उत्पादन को खरीदने के लिए इसका भुगतान ऑनलाइन करने के लिए इस विकल्प पर क्लिक करें। भुगतान करने से पहले ये उत्पादन अपने घर या जिस जगह मंगवाना हो उसकी संपूर्ण जानकारी शिपिंग एड्रेस में देना बहुत ज़रूरी होता है।
आपकी या जो भी व्यक्ति ये उत्पादन स्वीकारने वाले हैं, उस व्यक्ति का नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, संपूर्ण पता, उस जगह का पिन कोड, शहर और राज्य, ये सारी जानकारी सेव करें और खरीदारी जारी रखने के लिए सेव एंड कंटिन्यू इस विकल्प पर क्लिक करें। इसके बाद आप उत्पादन के कुल राशि का भुगतान करने का तरीका चुनने के लिए सिलेक्ट पेमेंट ऑप्शन इस विभाग में आपको सारे पर्याय दिखाई देंगे, जैसे कि क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर इंटरनेट बैंकिंग। इनमें से आपको भुगतान करने का कोई एक पर्याय चुनना होगा। हम डेबिट कार्ड से भुगतान करने का तरीका देखेंगे। आपके डेबिट कार्ड का 16 अंक का कार्ड नंबर टाइप करना होगा। आपको आपके डेबिट कार्ड की वैधता बतानी होगी। आपका कार्ड सुरक्षित रखने हेतु डेबिट कार्ड के पीछे एक तीन अंकों का सुरक्षा अंक दिया जाता है। वो सीवीवी मतलब कार्ड सिक्योरिटी कोड इस बॉक्स में टाइप करें और कंफर्म ऑर्डर पर क्लिक करें। आपका ऑर्डर कुछ दिनों में आपके बताए हुए पते पर मिल जाता है।